Hello friends, welcome to the success Kendra. दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग bihar police constable का जो पेपर 14 मार्च और 21 मार्च 2021 को होगा उसके लिए Practice Set नंबर 20 को कवर करेंगे। दोस्तों, इससे पहले ऑलरेडी हम लोगों ने सेट नंबर 1 से लेकर के 19 तक को कवर कर लिया था, तो अगर आपने नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, सभी वीडियोज़ का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब भी कोई bihar police constable से रिलेटेड इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड किया जाए उसका नोटिफिकेशन तुरंत आपके पास पहुंच जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स, आज का सेशन का पहला क्वेश्चन देखिए, अब तक कितने व्यक्ति भारत के उप प्रधानमंत्री पद पर नियुक्त हुए हैं? आपको कोशिश करना है मात्र 5 से 7 सेकंड के अंदर आंसर देने का, उसके बाद जो भी करेक्ट आंसर होगा पूरी डिटेल में मैं आपको बता दूंगा। तो right answer option number C हो जाएगा। अब तक कुल 7 व्यक्ति भारत के उप प्रधानमंत्री पद पर नियुक्त हुए हैं। पहला व्यक्ति जो उप प्रधानमंत्री बने थे तो सरदार वल्लभ भाई पटेल, और सातवां व्यक्ति कौन था जो उप प्रधानमंत्री बना था तो श्री लाल कृष्ण आडवाणी थे। बिहार से कौन बने थे उप प्रधानमंत्री? तो बाबू जगजीवन राम बने थे। ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उप प्रधानमंत्री का कोई भी संवैधानिक पद नहीं है, कोई भी संविधान में इसकी चर्चा नहीं की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दूसरा क्वेश्चन है कि हाइड्रोजन के रेडियो सक्रिय समस्थानिक को कहते हैं। तो फ्रेंड्स, हाइड्रोजन के 3 समस्थानिक हैं, प्रोटियम, ड्यूट्रियम और ट्राइटियम। देखिए यहाँ पर नाम लिखा हुआ है तीनों का, और राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ट्राइटियम या जो है रेडियो सक्रिय समस्थानिक है। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है कि धुआं उदाहरण है। तो धुआं जो उदाहरण है यह ठोस का गैस में विलयन का उदाहरण है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा। और फ्रेंड्स, वीडियो के लास्ट में आप सभी लोगों को आप सभी लोगों को अपना अपना स्कोर कमेंट करके बताना है। निम्न में से किस एक ईंधन का मान अधिकतम होता है? तो इसमें से किस ईंधन का उष्मीय मान, ठीक है, या फिर मान पूछा गया है, यहाँ उष्मीय मान लगा लीजिए, तो यह जो है हाइड्रोजन का सबसे ज़्यादा होता है। यह प्रश्न कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। हाइड्रोजन को भविष्य का ईंधन भी कहा जाता है। उसके बाद देखिए, पत्तीदार सब्जियों में सबसे अधिक पाए जाने वाला तत्व कौन सा है? तो फ्रेंड्स, यह जो तत्व है यह है प्राकृतिक तत्व। राइट आंसर ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा। ठीक है, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, choose the correctly spelled word from the given options. इसमें से कौन सा जो है फेनोमेनन का सही लिखा हुआ है? तो फ्रेंड्स, इसमें से सही जो लिखा हुआ है वो लिखा हुआ है P H E N O M E N O N, यानी कि राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। देखिए ये भी सेम लिखा हुआ है मेरे ख्याल से, हाँ ये भी एक ही जैसा लिखा हुआ है। ठीक है, तो दोनों सही लिखा हुआ है, P H E उसके बाद N O M E N O N, ठीक है, तो दोनों जो है सही लिखा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, choose the correct suffix, the thieves broke into the house and took all the values. तो क्या होगा राइट आंसर इसमें? देखिए सफिक्स यानी कि जो बाद में लगता है, तो राइट आंसर इसका हो जाएगा वैल्यूएबल्स, ठीक है, राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, अगला क्वेश्चन हमारा है कि choose the correct passive form of the sentence given below, she gave me a gift, इसका पैसिव बनाना है तो राइट क्या हो जाएगा, I was given a gift by her, सही आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ट्रांसलेट इसको करना है अंग्रेजी में, उसने मुझे सोया हुआ पाया, तो he found me sleeping, option number C right answer इसका हो जाएगा। उसके बाद देखिए फाइंड द एरर, इसमें जो है गलती आपको ढूंढना है, I want to join in the institute, तो इसमें क्या होगा, right answer option number C हो जाएगा। ज्वाइन इन जो है, ज्वाइन के साथ इन का प्रयोग यहाँ पर अनावश्यक है, सिर्फ हो जाएगा I want to join, यहाँ इन जो है एक्स्ट्रा है, इसकी कोई आवश्यकता नहीं है। निम्नलिखित में से किस देश का राष्ट्रीय खेल क्रिकेट है? तो फ्रेंड्स क्रिकेट जो है यह किसका राष्ट्रीय खेल है? तो यह ऑस्ट्रेलिया का राष्ट्रीय खेल, option number C right answer इसका हो जाएगा, ठीक है। भारत का क्या है कमेंट करके आप मुझे अभी बता दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि वानखेड़े स्टेडियम कहाँ स्थित है? तो वानखेड़े स्टेडियम जो है यह मुंबई में है, ऑप्शन नंबर इसका ए सही आंसर हो जाएगा। और फ्रेंड्स इससे पहले हम लोगों ने 2010 से लेकर के 2020 तक bihar police कांस्टेबल में जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं उन सभी प्रश्नों को सब्जेक्ट वाइज अलग अलग वीडियो में कवर किया हुआ है। सभी वीडियोज़ का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर यहाँ पर आपको लिंक दिख रहा होगा, यहाँ क्लिक करके सभी वीडियोज़ को देख लीजिएगा। साथ ही साथ हम लोगों ने 19 Practice Set कवर किया हुआ है। उसके बाद अगर बात करें तो 14 और 21 मार्च के लिए करीब 10 से अधिक इंपॉर्टेंट वीडियो को कवर किया हुआ है, सभी वीडियोस देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, खाली स्थान दिया हुआ है कि सतत वृद्धि के कारण किसी समूह में परमाणु त्रिज्या में वृद्धि होती है, तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन सेल की सतह वृद्धि के कारण, सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, 14 नंबर क्वेश्चन है, खाली स्थान है एक परजीवी पौधा है। तो फ्रेंड्स कुस्कुट जो है यह एक परजीवी पौधा है। परजीवी ऐसे जीव होते हैं जो दूसरे पर आश्रित रहता है तथा उससे हानि पहुंचाता है। परजीवी के और भी उदाहरण है कवक, जीवाणु, विषाणु, ये सारे जो है परजीवी हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, खाली स्थान है फूल का एक मादा प्रजनन अंग है।
तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा गर्भ केसर। ठीक है, यह जो है मादा प्रजनन अंग है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जयांग भी इसको कहते हैं। पुंकेसर जो है यह नर भाग है। उसके बाद देखिए कि कला और बूढ़ा चांद किनकी रचना है? तो फ्रेंड्स कला और बूढ़ा चांद जो है यह सुमित्रा नंदन पंत की रचना है। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सुंदर का ध्यान कहीं सुंदर किसकी रचना है? तो यह जो रचना है श्री गोपाल सिंह नेपाली की है। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। दिनकर का संबंध हिंदी की किस धारा से है? तो इनका किस धारा से है? तो राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी छाया वादोत्तर और स्वच्छंद धारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दयानंद का संधि विच्छेद क्या होगा? तो फ्रेंड्स दयानंद का हो जाएगा दया जोड़ आनंद, यानी कि option number B correct answer हो जाएगा। उसके बाद देखिए रविंद्रनाथ टैगोर का जन्म कब हुआ था? तो रविंद्रनाथ टैगोर का जन्म जो है 1861 ईस्वी में हुआ था। राइट आंसर ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा 7 मई 1861 को। ठीक है, इनकी मृत्यु जो है 7 अगस्त 1941 में हुई थी, ये भी ध्यान रखिएगा। 1913 में गीतांजलि के लिए इनको साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार भी दिया गया था। उसके बाद देखिए किसी वस्तु का द्रव्यमान m है, एक समान वृत्तीय गति से एक क्षैतिज तल में गतिमान है, तब संरक्षित राशि होगी। तो फ्रेंड्स यह जो होगा कोणीय संवेग हो जाएगा। क्या हो जाएगा? कोणीय संवेग। राइट आंसर ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा। उसके बाद देखिए कौन सी कोणीय विभेदन के लिए मूलभूत राशि है? तो सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा कोण। ठीक है फ्रेंड्स, कोण जो है कोणीय विभेदन के लिए मूलभूत राशि है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, टी आवर्तकाल का एक सरल लोलक बॉब धातु का बना है तथा ऋणावेशित है, यदि इसको धनावेशित प्लेट के ऊपर दोलन कराएं तब इसका आवर्तकाल क्या होगा? तो राइट आंसर टी से कम हो जाएगा। ठीक है, जो टी आवर्तकाल जो पहले था उससे कम हो जाएगा। ऑप्शन नंबर इसका बी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि उत्प्लावी बल निर्भर करता है। तो उत्प्लावी बल जो है यह निर्भर करता है विस्थापित तरल के केवल भार पर। ठीक है, राइट आंसर ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा। आर्किमिडीज का नाम आपने सुना होगा, इन्होंने उत्प्लवकता का नियम दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है कि वायु में प्रचक्री यानी कि स्पिनिंग क्रिकेट बॉल के दोलन की व्याख्या की जा सकती है। तो फ्रेंड्स यह जो है की जा सकती है बर्नौली के प्रमेय पर आधारित। ठीक है, राइट आंसर ऑप्शन नंबर इसका ए हो जाएगा। ठीक है, बर्नौली प्रमेय जो है यह द्रवों के प्रभाव की प्रवाह की व्याख्या करता है। ठीक है, द्रवों की प्रवाह की व्याख्या करता है।
वेंचुरी मीटर आपने सुना होगा, वेंचुरी मीटर, इससे क्या होता है, जो इसमें जो है किसी नली में द्रव की प्रवाह दर ज्ञात की जाती है। और यह जो वेंचुरी मीटर है यह किस पर काम करता है, तो यह बर्नौली प्रमेय के सिद्धांत पर ही कार्य करता है। उसके बाद देखिए केस नली में पारे का मेनिस्कस होता है, तो सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, उत्तल होता है। ठीक है, इसका आकार जो है मेनिस्कस का वो उत्तल होता है। उसके बाद देखिए जल के हिमीकरण में के होने का पर इसका ताप, तो फ्रेंड्स इसका ताप जो है अपरिवर्तित रहता है। कैसा रहता है? अपरिवर्तित रहता है। ऑप्शन नंबर इसका बी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन हमारा है कि पानी के ऊपर तक भरे एक ग्लास में पानी के सतह पर बर्फ का एक टुकड़ा तैर रहा है, जब टुकड़ा पिघलेगा तो कोई भी अंतर नहीं होता है, पानी का स्तर अपरिवर्तित रहेगा। Option number C right answer इसका हो जाएगा। उसके बाद देखिए ध्वनि का वेग निर्भर करता है, तो फ्रेंड्स ध्वनि का वेग जो है तरंग दैर्ध्य पर निर्भर करता है, ध्यान रखिएगा। सबसे ज़्यादा इसका वेग ध्वनि का ठोस में होता है, फिर द्रव में और फिर गैस में। प्रकाश का वेग सबसे अधिक निर्वात में होता है। उसके बाद देखिए जब ध्वनि तरंगें पानी के अंतःपृष्ठीय भाग से अपरिवर्तित होती है तो निम्न में से कौन अपरिवर्तित रहता है? तो फ्रेंड्स यह जो है इसकी आवृत्ति जो है अपरिवर्तित रहती है। Option number C correct answer इस प्रश्न का हो जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन देख लीजिए, अगला क्वेश्चन है, देख लीजिए ये जो है वेन आरेख दिया गया है और इसमें से कहा जा रहा है, यहाँ पर देख लीजिए कि उपरोक्त वेन आरेख तीन प्रकार के खेल एम एन एल में किसी कक्षा से भाग लेने वाले विद्यार्थियों की प्रतिनिधित्व करता है। सभी तीन खेलों में भाग लेने वाले विद्यार्थियों की संख्या क्या है? तो सभी तीन खेलों में विद्यार्थियों की जो संख्या है ये देख रहे हैं तीनों खेलों में, यानी कि राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक वर्ग का परिमाप 32 मीटर है, दूसरे का 24 मीटर है। उस वर्ग का विकर्ण ज्ञात करें जिसका क्षेत्रफल इन दोनों वर्गों के क्षेत्रफल के बराबर है। समझ रहे हैं ना, एक का परिमाप दिया हुआ है 32, यानी कि इसकी भुजा क्या हो जाएगी, तो वर्ग का जो है परिमाप क्या होता है, फोर ए होता है, इक्वल टू बत्तीस दिया हुआ है तो इसकी भुजा कितनी हो जाएगी, आठ हो जाएगी। दूसरे का देखिए कितना दिया हुआ, फोर बी इसको मान लीजिए इक्वल टू ट्वेंटी फोर, तो इसकी भुजा कितनी हो जाएगी, छः हो जाएगी। मीटर में है सारा, ध्यान रखिएगा। उसके बाद कह रहा है कि दोनों का कुल क्षेत्रफल जोड़ दीजिए, तो ए स्क्वायर हो जाएगा इसका प्लस बी स्क्वायर हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा, आठ का स्क्वायर चौंसठ और छः का स्क्वायर छत्तीस, यानी कि सौ हो जाएगा, हो जाएगा ना सौ। उसके बाद देखिए अब तो ये बड़ा वाला का क्षेत्रफल निकल गया ना, जो कहा था प्रश्न में कि दोनों के क्षेत्रफल के बराबर है, यानी कि बड़ा वाला जो है उसका क्षेत्रफल कितना हो गया, बड़ा वाला का क्षेत्रफल हो गया सौ, तो उसकी भुजा कैसे निकालेंगे, ये क्षेत्रफल हो गया तो भुजा इक्वल टू उसका कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। उसका भुजा कितना हो गया, दस हो गया। अब उसका विकर्ण कैसे निकालेंगे, विकर्ण क्या होता है, डी इक्वल टू क्या होता है, भुजा रूट टू, तो भुजा हमने एक्स माना है और रूट टू, तो एक्स का वैल्यू दस आया है, दस रूट टू जो है आंसर हो जाएगा, ठीक है, दस two root two root two metre. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन हमारा है कि यदि किसी वस्तु का विस्थापन शून्य हो तो बल द्वारा वस्तु पर किया गया कार्य जो है क्या होगा। विस्थापन ही अगर शून्य है तो जाहिर सी बात है कार्य जो है शून्य होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कोई धनराशि कितने वर्षों में दस प्रतिशत के साधारण ब्याज के मूल राशि की दुगनी हो जाएगी। यानी कि पहले मान लीजिए एक्स था और दुगना हो गया टू एक्स, ब्याज कितना हुआ, ब्याज एक्स हुआ, ब्याज बराबर क्या होता है, साधारण ब्याज मूलधन होता है, मूलधन कितना है एक्स है, रेट कितना है दस है। आपसे पूछा जा रहा है टाइम, तो टाइम एन मान लीजिए बटा सौ होता है तो दस दही और सौ होता है, एक्स एक्स कट गया, यानी कि एन इक्वल टू कितना आ जाएगा दस वर्ष, इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सही आंसर ऑप्शन नंबर इसका ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है cosec theta minus sine theta, फिर देखिए इसका बराबर पूछ रहा है तो कॉसेक थीटा को आप यहाँ वन बटा साइन थीटा लिख सकते हैं माइनस साइन थीटा, फिर यहाँ आप लिख दीजिए इसको एक बटा कॉस थीटा लिख सकते हैं माइनस कॉस थीटा, ठीक है। अब देखिए करना क्या है आपको, सबको जो है साइन थीटा और कॉस थीटा को फॉर्म में लिख देना। यहाँ भी देखिए टेन थीटा को लिख दीजिएगा, कॉट थीटा को लिख दीजिएगा, और जब आप इसको सॉल्व कर दीजिएगा तो सब कुछ कट जाएगा और एक आंसर आ जाएगा। उसके बाद देखिए ये जो इक्वेशन दिया गया है कि घटक क्या है, तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, देखिए एक आसान तरीका है। सबसे पहले यहाँ आप x का मान जो है एक रख दीजिए, कितना रखेंगे इसमें x का मान एक रख दीजिए, क्लियर। अब देखिए x का मान अगर एक रखेंगे तो कितना आ जाएगा, सब करके देख लीजिए, ये माइनस सेवन आ जाएगा। देखिए एक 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 सबका रख दीजिए, ठीक है, तो कितना आ जाएगा ये, ये आ जाएगा, करके देख लीजिए, यहाँ टू एक्स फोर बना लीजिएगा, ठीक है, यहाँ टू एक्स फोर होगा, छूट गया है ये टू एक्स फोर, तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा आपको सात आ जाएगा माइनस में। फिर जब x का मान एक बार आप क्या रखेंगे, माइनस वन रखेंगे, तो फिर ये इसका मान आएगा माइनस फाइव, तो राइट आंसर हो जाएगा। अतः न तो x minus one ही होगा और न ही x minus x plus one ही होगा, ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि जब तक पॉजिटिव नहीं आएगा दोनों में से कोई मान नहीं होगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसको सॉल्व करना है तो यहाँ आप क्या कीजिएगा, x का मान आप चार रख दीजिए, ठीक है, यहाँ x का मान चार कर रहा है ना, चार मान रख दीजिए, और क्यू एक्स का भी आप मान कितना रखेंगे, क्यू एक्स में भी आप चार ही रखेंगे, तो पी एक्स में रख दीजिए और एक बार क्यू एक्स में रख दीजिए, चार चार रख दीजिए, दोनों का अनुपात अनुपात ही तो पूछ रहा है, तो कुछ नहीं करना है, एक्स का वैल्यू यहाँ रख के सॉल्व कर लेना है, अनुपात निकाल देना है, एक बटा तीस यानी कि एक अनुपात तीस आ जाएगा।
उसके बाद देखिए, और फ्रेंड्स वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। 60 से अधिक वीडियो को हमने bihar police constable के लिए कवर किया हुआ है, सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप टाइप कर लीजिए success kendra, या फिर आप जहां वीडियो देख रहे हैं वहां पर हमारा success kendra का जो लोगो दिख रहा है वहां पर क्लिक कीजिए। जैसे ही क्लिक कीजिएगा आप प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में चले जाइए, एक नया पेज ओपन हो जाएगा और वहाँ प्लेलिस्ट वाले चैनल पर चले जाइए, bihar police constable 2021 के नाम से सभी वीडियोज मिल जाएगा, देख लीजिएगा। पहली 20 प्राकृतिक संख्या, यहाँ देखिए त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करें जिसकी शीर्ष का निर्देशांक दिया हुआ है। तो देखिए ये आपको पता होगा ए बी सी, ठीक है, कितना दिया हुआ है, 4 0 दिया हुआ है। फिर यहाँ देख लीजिए माइनस पाँच जीरो दिया हुआ है, फिर देखिए यहाँ जीरो जीरो दिया हुआ है। ऐसा आप मान लीजिए, कोई ज़रूरी नहीं है, आप रैंडमली कहीं भी रख सकते हैं। अब इसमें से क्या करना है, इसका क्षेत्रफल आपको पता है ना क्या होता है, हाफ होता है। उसके बाद एक्स वन, उसके बाद अब क्या करेंगे ना, जब आप एक्स वन मान लीजिए, देखिए सबको एक बार एक्स वन वाई वन ये हो जाएगा, फिर नीचे वाला जो बिंदु था वो एक्स टू वाई टू है, फिर इधर वाला जो बिंदु था वो एक्स थ्री वाई थ्री है। तो क्या होगा एक्स वन, उसके बाद Y two minus Y three होता है, फिर यहाँ पर प्लस होता है एक्स टू, और फिर यहाँ क्या होता है Y three minus Y one होता है, फिर प्लस हो जाता है एक्स थ्री, और यहाँ हो जाएगा Y one minus Y two. अब सबको वैल्यू आप रख दीजिए और सॉल्व कर लीजिएगा, जीरो इसका आंसर निकल के आ जाएगा। उसके बाद देखिए पहले बीस प्राकृतिक संख्या का माध्य, तो पहले बीस प्राकृतिक संख्या का योग सबसे पहले निकाल लीजिए, n into N plus one बटा टू होता है, आपको पता है। नंबर कितना है, बीस है, बीस प्लस एक अंदर जोड़ दीजिएगा तो इक्कीस हो जाएगा। नंबर कितना है, बीस ही है, तो ये काट दीजिए, ठीक है, एन बाई टू होता है, माफ़ कीजिएगा, तो दो दहिया बीस, यानी कि कितना योग आ गया दो सौ दस। और आपको माध्य निकालना है तो माध्य निकालने के लिए टोटल जोड़ के बीस से डिवाइड करना है, बीस का नंबर है तो ये दो जीरो से जीरो कट जाएगा, यानी कि दस दशमलव पाँच इसका राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, अगला क्वेश्चन है कि एक बॉक्स में दस आम है। देखिए फ्रेंड्स इसका आंसर मैं बता देता हूँ, आप लोग सॉल्व कीजिएगा। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। जालियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए सरकार ने किस समिति का गठन किया था? तो जालियांवाला बाग हत्याकांड तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को हुआ था और हंटर आयोग जो है इसका गठन किया गया था, हंटर समिति का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है हमारा कि अखिल भारतीय किसान सभा का गठन किस वर्ष हुआ? तो अखिल भारतीय किसान सभा का गठन उन्नीस सौ छत्तीस में हुआ था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। और इसका पहला बैठक लखनऊ में हुआ था और इस जो पहला बैठक हुआ था प्रथम अधिवेशन, इसकी अध्यक्षता स्वामी सहजानंद सरस्वती ने किया था। उसके बाद देखिए वास्तिल का पतन किस दिन हुआ था? वास्तिल का पतन चौदह जुलाई सत्रह सौ नवासी को हुआ था। फ्रांस की क्रांति से संबंधित है, ध्यान रखिएगा, चौदह जुलाई सत्रह सौ नवासी, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर इसका हो जाएगा। फ्रांस की क्रांति के समय फ्रांस का राजा कौन था? तो लुई चौदहवां था। कौन था? लुई, माफ कीजिएगा, लुई सोलहवां था, ध्यान रखिएगा, ठीक है, लुई सोलहवां।
उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि भारत के किस शासक ने फ्रांस की क्रांति से प्रेरणा लेकर अंग्रेज सत्ता के विरुद्ध अभियान आरंभ किया? तो फ्रेंड्स यह शासक कौन थे? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, टीपू सुल्तान। ठीक है, टीपू सुल्तान। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि वह महिला जिन्होंने अवध में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किया, तो बेगम हजरत महल थी। ऑप्शन नंबर इनका डी राइट आंसर हो जाएगा। अवध का है या फिर लखनऊ का है, एक ही बात है। बिहार में वीर कुंवर सिंह अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को किस उर्दू कवि ने देखा था? तो मिर्जा गालिब ने देखा था। Right answer option number C हो जाएगा, ध्यान रखिएगा मिर्जा गालिब बहादुर शाह जफर के समकालीन थे ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए कि बिहार के किस स्थान पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 1922 का अधिवेशन हुआ था? तो फ्रेंड्स यह गया में हुआ था और इसकी अध्यक्षता चितरंजन दास ने किया था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम मुसलमान अध्यक्ष तो बदरुद्दीन तैयब जी थे। Option number B right answer इसका हो जाएगा। ठीक है, मद्रास अधिवेशन अठारह सौ सत्तासी में इन्होंने कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता किया था, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, अगला क्वेश्चन है हमारा कि अकबर के शासनकाल में भू राजस्व सुधारों के लिए कौन उत्तरदायी था? तो टोडरमल जो थे यह अकबर के राजस्व मंत्री थे। ठीक है, right answer option number B हो जाएगा। दहसाला बंदोबस्त पूछा जाता है तो 1580 ईस्वी में इसको टोडरमल ने लागू किया था, दहसाला बंदोबस्त, ध्यान रखिएगा। बंगाल की एशियाटिक सोसाइटी सत्रह सौ चौरासी में स्थापित के प्रवर्तक कौन थे? तो ध्यान रखिएगा एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में हुई थी। किसने किया था? तो सर विलियम जोन्स ने किया था। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विलियम जोन्स ने किया था। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। महात्मा गांधी ने प्रथम आमरण अनशन कब प्रारंभ किया था? तो पहली बार इन्होंने कहा, कब किया था ये आपसे पूछा जा रहा है। तो राइट आंसर हो जाएगा कम्युनल अवार्ड के समय। ठीक है, कम्युनल अवार्ड कब हुआ था? तो 1932 में आप सभी को पता है कि जो रैमजे मैकडोनाल्ड था ब्रिटेन का प्रधानमंत्री, उन्होंने ही इसकी घोषणा की थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि रेलवे डब्बे का निर्माण कहाँ पर किया जाता है? तो फ्रेंड्स यह पेरम्बूर में किया जाता है। ऑप्शन नंबर इसका सी राइट आंसर हो जाएगा। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना आपको। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए कि अगला क्वेश्चन है कि पर्यावरणीय आयोजन के साथ मूलतः संबंधित संगठन है, तो यह संगठन जो है नीरी है, N double E R I. इसका मतलब क्या होता है? National environmental engineering research institute. ठीक है, ध्यान रखिएगा 5 जून को पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। उसके बाद देखिए पृथ्वी सूर्य से अपनी अधिकतम दूरी पर कब होती है? तो अधिकतम दूरी पर होती है 4 जुलाई को, और इसको क्या कहा जाता है? अपसौर कहा जाता है। ठीक है, सबसे नज़दीक होती है 3 जनवरी के दिन और उसको उपसौर कहा जाता है। दोनों को ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, अगला क्वेश्चन है हमारा कि पेडोलॉजी किसका अध्ययन है? तो पेडोलॉजी जो है फ्रेंड्स यह मृदा विज्ञान, मृदा विज्ञान है। Option number D right answer हो जाएगा। ठीक है, मृदा का अध्ययन जो है मृदा विज्ञान यानी कि पेडोलॉजी कहलाता है। हिंदुस्तान शिपयार्ड कहाँ पर स्थित है? तो हिंदुस्तान शिपयार्ड जो है यह कहाँ पर स्थित है? तो राइट आंसर इसका बताइए क्या हो जाएगा। आप लोग इसका आंसर कमेंट करके बताएंगे। ठीक है, कई बार आपने न्यूज़पेपर में भी इसको पढ़ा होगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किसमें सागवान यानी कि टी, टीक का वन पाया जाता है? तो यह मध्य प्रदेश में पाया जाता है। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर इसका हो जाएगा। उसके बाद देखिए भारत की जनगणना 2011 के अंतिम आंकड़ों के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में लिंगानुपात कम है? तो लिंगानुपात सबसे कम हरियाणा में है, सबसे ज़्यादा पूछा जाए तो केरल में है। ठीक है फ्रेंड्स, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए कि गेहूं किस जलवायु की फसल है? तो गेहूं जो है यह शीतोष्ण कटिबंधीय जलवायु की, शीतोष्ण कटिबंधीय, option number D right answer हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि कोयले के किस रूप से अधिकतम प्रतिशत कार्बन पाया जाता है? तो अधिकतम प्रतिशत कार्बन का एंथ्रासाइट में होता है। सबसे उत्तम किस्म का यह कोयला होता है, ध्यान रखिएगा, सबसे उत्तम किस्म का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस प्रकार की मिट्टी में कार्बनिक पदार्थों की अधिकता होती है? तो जलोढ़ मिट्टी में होती है। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा, जलोढ़ मिट्टी। ठीक है फ्रेंड्स, जलोढ़ मिट्टी दो प्रकार की होती है, बांगर मिट्टी और खादर मिट्टी। ठीक है, दो प्रकार की होती है, ध्यान रखिएगा, बांगर मिट्टी और खादर मिट्टी। पुराने जलोढ़ मिट्टी को बांगर मिट्टी कहा जाता है और नए जलोढ़ मिट्टी को खादर मिट्टी कहा जाता है। उसके बाद देखिए नवीनतम जनगणना के अनुसार किस भारतीय राज्य की जनसंख्या घनत्व सबसे कम है? तो सबसे अधिक पूछा जाए तो बिहार का है, सबसे कम अरुणाचल प्रदेश का है। निम्नलिखित में से कौन सा विषय समवर्ती सूची का है? तो समवर्ती सूची में कौन सा है? आपराधिक मामले जो हैं समवर्ती सूची के विषय है। Option number B right answer इसका हो जाएगा। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, पुलिस जो है यह राज्य सूची में आता है। ब्लॉक स्तर पर पंचायत समिति है, तो ब्लॉक स्तर पर पंचायत समिति जो है यह एक प्रशासनिक प्राधिकरण है। Option number B right answer हो जाएगा। फ्रेंड्स प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और सभी वीडियोज़ का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जरूर देख लीजिएगा। 2012 में भारत के संविधान में होने वाले संतानवे संविधान संशोधन जो था का सरोकार किस विषय से है? तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, सहकारी संस्थाओं का गठन और कार्य संचालन से। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि निम्नलिखित में से कौन संवैधानिक यानी कि कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटीज जो है इनमें से है। नीचे दिए गए कूट से सही आंसर आपको चुनना है। तो right answer option number B हो जाएगा, 1 2 3। देखिए राज्य निर्वाचन आयोग भी है, राज्य वित्त आयोग भी है, जिला पंचायत, इसमें से आ, जिला पंचायत भी हो जाएगा।
तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राज्य निर्वाचन आयोग जो है यह संवैधानिक प्राधिकरण नहीं है। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से कौन सा पादप समूह में परागकण होता है? तो परागकण जो होता है यह आवृत बीजी यानी कि एंजियोस्पर्म में होता है। परागकण किसमें होता है? एंजियोस्पर्म में होता है। सातवें वेतन आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसको नियुक्त किया गया है? तो सातवें वेतन आयोग के अध्यक्ष कौन है फ्रेंड्स? अशोक कुमार माथुर हैं। Option number C right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कोयला और पेट्रोलियम के दहन का परिणाम खाली स्थान है में ऑक्साइड के रूप में होता है। तो नाइट्रोजन और सल्फर के ऑक्साइड के रूप में होता है, नाइट्रोजन और sulphur. Option number A right answer हो जाएगा। और इन्हीं के कारण अम्ल वर्षा भी होती है। निम्नलिखित में से कौन सा एक विषम परमाणु अणु है? तो विषम परमाणु अणु आपसे पूछा जा रहा है, तो P4 जो है एक विषम परमाणु अणु है। P4 right answer option number B हो जाएगा। ठीक है, फास्फोरस है, साधारण ताप पर ये श्वेत फास्फोरस जो है P4 अणु के रूप में पाया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है कि एक विशेष घर में पाँच दिनों के लिए सौ इकाइयों की खपत होती है, यदि ऊर्जा को जूल में परिवर्तित किया जाए तो कितनी होगी? तो एक इकाई खपत यानी कि एक किलोवाट, तो three point six into ten to the power six joule होता है, आप सभी को पता है। उसके बाद कह रहा है कि सौ इकाई, तो आपको इसमें सौ से गुना कर देना है, सौ से गुना कर दीजिएगा तो तीन दशमलव छः गुना दस के पावर आठ जूल आंसर इसका निकल के आ जाएगा। एक नैनोमीटर में कितना होता है मीटर? तो एक नैनोमीटर में दस के पावर माइनस नाइन मीटर होता है, यानी कि एक बटा दस के पावर नौ हो जाएगा, ये ऊपर जाता है तो minus ten to the power nine इसको ऐसे लिखा जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए कि क्लाउडेड लेपर्ड नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है? तो फ्रेंड्स यह जो है कहाँ है? त्रिपुरा में है। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चौहत्तर नंबर की ध्वनि के संचरण के दौरान माध्यम में कणों के उच्च घनत्व का क्षेत्र क्या कहलाता है? तो फ्रेंड्स यह जो है संपीड़न कहलाता है। Option number C right answer हो जाएगा, संपीड़न कहलाता है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए दो या दो से अधिक सेल के संयोजन को क्या कहा जाता है? तो फ्रेंड्स उसको बैटरी कहा जाता है। ठीक है, बैटरी आपने देखा होगा ना। उसके बाद संख्यावाचक विशेषण कौन सा है इसमें से? तो दस, बीस, सौ ये सारे जो हैं संख्यावाचक हैं। दही है, दही क्या है बताइए? दही एक क्या है? राइट आंसर बताइए। तो सही आंसर इसमें से हो जाएगा पुलिंग है, दही खट्टा है। दही जो है पुलिंग होता है तो दही खट्टा है। गगन में कौन सा लिंग है? तो गगन में पुलिंग है, गगन नीला है।
नवरत्न में कौन सा समास है? तो नवरत्न में द्विगु समास है, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। बहुत बार पूछा जाता है, ये ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए, अकल चकराना मुहावरे का अर्थ क्या है? तो अकल चकराना मतलब क्या होता है? कुछ भी समझ में ना आना। Right answer option number A हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, खाली स्थान दिया हुआ है, श्वसनी उत्सर्जक और परिसंचरण वाले अंगों से रहित होते हैं, तो ये कौन से जीव हैं? स्पंज। कौन है? स्पंज जो है ये होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, खाली स्थान दिया हुआ है, अम्ल में वृद्धि होने के कारण मांसपेशियों में ऐंठन आ जाती है, तो लैक्टिक एसिड के ऑप्शन नंबर सी सही आंसर इसका हो जाएगा। उसके बाद देखिए, सोडियम को आमतौर पर निम्नलिखित में से किस पदार्थ के नीचे रखा जाता है? तो सोडियम को रखा जाता है किसमें? किरोसिन में। Option number D right answer हो जाएगा, मिट्टी तेल में। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुष्प का वह भाग जो परागकण पैदा करता है निम्नलिखित में से कौन सा होता है? तो फ्रेंड्स यह जो भाग है यह कौन सा है? तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा, परागकोश। ठीक है, ए बी रुधिर वाले किसी व्यक्ति को निम्नलिखित में से किस रुधिर वर्ग के व्यक्ति का रक्त दिया जा सकता है? तो इनको दिया जा सकता है कोई भी रुधिर वर्ग, ठीक है, क्योंकि यह यूनिवर्सल एक्सेप्टर है, किसी का भी ले सकते हैं, वो जो होता है किसी को भी दे सकता है, इसको यूनिवर्सल डोनर कहा जाता है। रक्त में पाई जाने वाली धातु कौन सी है? तो रक्त में क्या पाया जाता है? लोहा पाया जाता है। ऑप्शन नंबर इसका डी राइट आंसर हो जाएगा। चिकन पॉक्स निम्नलिखित में से किससे होती है? तो चिकन पॉक्स जो है वायरस से होता है, विषाणु से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि निम्नलिखित में से कौन से मामले उच्च न्यायालय तथा उच्चतम न्यायालय की अधिकारिता में आता है? तो फ्रेंड्स यह जो आता है मूल अधिकार का परिवर्तन, option number C right answer इसका हो जाएगा। ठीक है, मूल अधिकार का रक्षक कौन है? तो सुप्रीम कोर्ट है। मौलिक अधिकारों को लागू करने के लिए निम्नोक्त में से किसी न्यायालय द्वारा जारी किया जा सकता है? तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? मौलिक अधिकार को लागू करने के लिए क्या जारी किया जा सकता है? तो राइट आंसर रिट, रिट जारी किया जाता है, आप सभी को पता है। बत्तीस जो आर्टिकल है इसके तहत उच्च उच्चतम न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट पांच प्रकार का रिट जारी करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि संविधान का कौन सा अंश भारत के नागरिकों को आर्थिक न्याय प्रदान करने का संकेत देता है? तो रा, राज्य का नीति निर्देशक सिद्धांत आयरलैंड के संविधान से लिया गया है, इसको ध्यान रखिएगा। संविधान के भाग चार चार में है, अनुच्छेद छत्तीस से लेकर के इक्यावन तक में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारतीय संसद में कितने सदन हैं? तो भारतीय संसद में कौन से सदन है? दो सदन है, ठीक है, उच्च सदन और निम्न सदन यानी कि लोकसभा और राज्यसभा है। और जो हमारा संसद है वो मिलकर बना है कितने? तो संसद जो बना है ये मिलकर बना है लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति से, लेकिन सदन पूछा जा रहा है तो दो सदन है।
संसद की कार्यवाही सूची में प्रथम विषय होता है, तो प्रथम विषय जो है यह प्रश्नकाल होता है। Option number B right answer हो जाएगा। प्रश्नकाल के ठीक बाद का जो समय होता है वो शून्यकाल कहलाता है। राष्ट्रपति किस स्थिति में अध्यादेश जारी कर सकता है? तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? Right answer option number C हो जाएगा, सदन के अधिवेशन न रहने की स्थिति में। और राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति आर्टिकल किस आर्टिकल के तहत दी गई है? राइट आंसर ऑप्शन नंबर एक, राइट आंसर 123 आर्टिकल हो जाएगा, ठीक है, 123 अनुच्छेद के तहत। उसके बाद देखिए लोकसभा में राज्यवार सीटों का आवंटन 1971 की जनगणना पर आधारित है, यह निर्धारण किस वर्ष तक यथावत रहेगा? तो यह निर्धारण जो है 2026 तक यथावत रहेगा। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। मंत्रिपरिषद किसके प्रसाद पर्यंत कार्य करती है? इसका आंसर जरा आप मुझे कमेंट करके अभी बता देंगे। उसके बाद देखिए हम लोग कल बाढ़ पीड़ितों की सेवा करने जाएंगे, इसको आपको ट्रांसलेट करना है इंग्लिश में, तो क्या हो जाएगा? We will go to help the flood victims tomorrow. Option number B सही आंसर इसका हो जाएगा। उसके बाद देखिए चूज द अपोजिट, इसमें से वर्ड चुनना है रोटंड का, तो इसका मतलब होता है मोटा, इसका अपोजिट स्लिम हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। Choose the correct alternative and fill in the blanks. I can not conceive of, खाली स्थान है एक्सेप्टिंग द पोस्ट, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे? Right answer option number B हो जाएगा, हिज हो जाएगा, ठीक है, conceive of his accepting the post. Next question देखिए, अगला क्वेश्चन है 99 number, choose the appropriate meaning of the idiom given below. Weal and woe, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है अच्छा और बुरा, good times and bad times. Option number इसका डी राइट आंसर हो जाएगा। 100 नंबर क्वेश्चन देख लीजिए, कह रहा है कि choose the correct word that can replace the word group providing relief. इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है रिप्राइव, यानी कि ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स हमने 100 क्वेश्चन कवर किया है, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और इसे शेयर जरूर कर दीजिएगा। बाकी सभी वीडियोज़ का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जरूर देख लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.